नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? दिल्ली के मंगोलपुरी में रहने वाले 25 वर्षीय रिंकू शर्मा का murder हो गया है और ये मामला बहुत ज्यादा चर्चा में है। सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर इसके ही संबंध में चर्चा चल रही है लगातार। मामला क्या था इसके बारे में बहुत तरह की बातें निकल कर आ रही हैं। अ, कुछ बात तो ये निकल कर आ रही है कि वो जो है राम मंदिर के लिए चंदा इकट्ठा कर रहे थे, इसलिए अ, अ, दो समुदायों में झड़प हुआ और पाँच लोगों ने मिलकर उनको मार डाला। रिंकू शर्मा के बारे में ये भी बात मीडिया में पढ़ने के लिए मिल रही है कि अ, जिस लड़के ने उनका murder किया, जो murder में शामिल था, उसके परिवार को, उसकी पत्नी को ही रिंकू शर्मा ने ब्लड डोनेट कर रखा था। मोहल्ले के ही लोग थे ये लोग। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये मॉब लिंचिंग की घटना है। एक दिल्ली पुलिस का स्टेटमेंट भी आया है जहाँ दिल्ली पुलिस का ये कहना है कि कुछ चश्मदीदों ने बताया कि रेस्टोरेंट में कोई झगड़ा हुआ था और उसके बाद जो है ये झगड़ा इतना बढ़ गया कि वो murder तक कन्वर्ट हो गया। कुछ लोग इस घटना को मॉब लिंचिंग कह रहे हैं। तो ये घटना क्या थी, इस पर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। लेकिन एक बात मैं आपको समझाऊं कि मॉब लिंचिंग और ये जो घटना घटी इसमें डिफरेंस क्या है। मॉब लिंचिंग होता है जहाँ पर मैं भीड़ मिलकर के किसी व्यक्ति को मार डाले, मतलब भीड़ का मतलब है जहाँ कोई पहचाना नहीं जा सका, कुछ लोगों ने मिलकर किसी कारण से किसी को मार डाला, ये होती है मॉब लिंचिंग की घटना। जो ये घटना घटी है, पाँच लोग वहाँ थे, जैसा कि रिंकू शर्मा के परिवार के लोगों का स्टेटमेंट आ रहा है, वो ये कह रहे हैं लगातार कि पंद्रह से बीस लोग थे जिन लोगों ने मिलकर के, अ, अ, murder किया है। उसमें से पाँच लोगों के नाम जो कि मुख्य आरोपी हैं, रिंकू शर्मा के भाई ने ये नाम बताए हैं। जैसा कि मैं, अ, न्यूज पढ़ रहा था लगातार, तो पता ये चला कि दिल्ली पुलिस ने पाँच लोगों को अरेस्ट भी किया था, जिसमें से एक को छोड़ दिया गया। तो भैया पहली बात तो ये है कि सेक्शन 149 आईपीसी, यहाँ पर कौन-कौन से सेक्शन इन्वॉल्व होते हैं मैं बताऊँ। सेक्शन 149 आईपीसी इन्वॉल्व होगा। सेक्शन 149 में कॉमन ऑब्जेक्ट का डॉक्ट्रिन है और murder हुआ है तो सेक्शन 302 यहाँ इन्वॉल्व होगा। कॉमन इंटेंशन था उनका तो सेक्शन 34 इन्वॉल्व होगा। जो हथियार लेके वो गए थे, अवैध हथियार हैं, तो 25 आर्म्स एक्ट की धाराएँ लगेंगी। तो बहुत सारे सेक्शन इन्वॉल्व होंगे, जिसमें सबसे बड़ी धारा है 302। धारा 302 murder के लिए बात करती है, जिसमें डेथ पनिशमेंट तक मिल सकता है किसी व्यक्ति को, या लाइफ इंप्रिजनमेंट के प्रोविजन है। अब प्रश्न ये उठता है कि जितने लोग थे उनमें से एक या दो लोगों ने अगर murder में इन्वॉल्वमेंट रखा हो अपना, तो क्या बाकी लोग जो भीड़ के में इकट्ठा थे, वो जो 15 लोग थे या जो 5 मुख्य आरोपी हैं, क्या इन सबको भी सजा मिलेगी? क्या किसी एक को छोड़ा जा सकता है? तो इसके लिए हमारे सेक्शन 149 Indian Penal Code में एक बड़े काम की बात लिखी है, मैं आपके लिए वो सेक्शन रीड कर दूँ। तो जैसे ही हम आईपीसी में जाएँगे तो सेक्शन 149 जब हम रीड करेंगे, section 149 read says Every member of unlawful assembly guilty of offence committed in prosecution of common object. कहता है कि if an offence is committed by any member of an unlawful assembly in prosecution of the common object of that assembly or such as the member of that assembly knew to be likely to be committed in prosecution of that object, every person who at the time of the committing of that offense is a member of the same assembly is guilty of that offense. धारा कहती है कि यदि विधि विरुद्ध जमाव के किसी सदस्य द्वारा उस जमाव के सामान्य उद्देश्य को अग्रसर करने में अपराध किया जाता है या कोई ऐसा अपराध किया जाता है जिसका किया जाना उस जमाव के सदस्य उस उद्देश्य को अग्रसर करने में संभाव्य जानते थे, तो हर व्यक्ति जो उस अपराध के किए जाने के समय उस जमाव का सदस्य है उस अपराध का दोषी होगा। धारा एक सौ उनचास या 149 बड़े काम की बात कर रही है। ये कह रही है कि जितने भी लोग उस अनलॉफुल असेंबली, उस जमाव के सदस्य थे, वो सब उस अपराध के लिए दोषी होंगे। मानो उन सब ने अकेले अकेले रिंकू शर्मा का murder किया है, सब पर 302 धारा लगेगी और लाइफ इंप्रिजनमेंट से लेकर डेथ पनिशमेंट तक का प्रावधान सेक्शन 302 में किया गया है। अब कहानी यह है कि सजा कितनी होनी चाहिए ये तो कोर्ट डिसाइड करेगी। मामला क्या था ये इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चलेगा, लेकिन ये तय है कि ऐसे मामलों में कड़ी सजा दी जानी चाहिए ताकि एक मैसेज जाए कि इस तरह से देश में आवारागर्दी या गुंडागर्दी का राज नहीं है, देश में कानून का राज है। जी हाँ, देश में कानून का राज है, विधि का शासन है। इसको एस्टैब्लिश करने के लिए बहुत जरूरी है कि ऐसे मामलों में त्वरित कार्यवाही हो, स्पीडी ट्रायल होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जल्दी आनी चाहिए और किसी भी तरह का राजनीतिक रंग दिए बिना ऐसे मामलों को निपटाया जाना चाहिए। सभी लोगों से इतनी सी अपील है मेरी कि इस मामलों में धैर्य बनाए रखें। ऐसे मामलों में बहुत जरूरी है संयम बनाए रखना, धैर्य बनाए रखना। जो पीड़ित परिवार है उसके प्रति संवेदना जताते रहें, संवेदना बताते रहें, यथासंभव मदद करें, उसमें तो कोई बुराई नहीं है, बिल्कुल करनी चाहिए मदद। और साथ ही बात यह है कि संयम बरतना चाहिए, किसी भी तरह के हिंसा से बचना चाहिए और किसी को भी उकसाने से, इंस्टिगेट करने से बचना चाहिए। लेकिन अंतिम बात तो यही है कि उसूलों पर आंच आने पर टकराना जरूरी है और जिंदा हैं तो फिर जिंदा नजर आना जरूरी है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी करंट टॉपिक के साथ, समझते हैं देश के कानून को आपके फेवरेट चैनल Vidhik Shiksha में। Have a nice time.